हेलो एवरीवन, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं YouTheReal, मैं हूं आपका अपना निजी सलाहकार AmitRajSharma। आज की वीडियो का श्रेय जाता है श्रीमान प्रकाश जी के साथ में श्रीमान हफीज जी के इस कमेंट्स को। अगर आप लोग Bajaj Allianz life insurance company limited के कैपिटल अश्योर गोल प्लान की डिटेल को समझना चाहते हैं तो आज की वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें, आपको कैपिटल अश्योर गोल प्लान की वीडियो का लिंक मिल जाएगा, जिससे आपका समय बचेगा। आप जानते हैं कि चैनल पे प्रत्येक वीडियो आप ही लोगों के प्रश्न, सुझाव और कमेंट के अनुसार लगातार आती हैं, इसलिए आप हमारे साथ जुड़े रहें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलें। आज की वीडियो में हम Bajaj Allianz life insurance company limited के goal assure 2 plan की डिटेल को हम समझ रहे हैं। यह प्लान एक unit linked non participating individual savings life insurance plan है, जहां पे आपको रिटर्न मिलता है फंड परफॉर्मेंस के अनुसार। साधारण शब्दों में हम इस चीज को अगर समझें तो प्लान के अंदर आपको चार पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी के ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें पंद्रह अलग-अलग फंड के ऑप्शन मिलते हैं। आप पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी चुनते हैं, फंड ऑप्शन चुनते हैं, प्रीमियम कंपनी को पे करते हैं, इंश्योरेंस कंपनी प्रीमियम को आपके द्वारा चुने गए फंड में इन्वेस्ट करती है इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी के अनुसार, और पॉलिसी टर्म के अंत में जो फंड वैल्यू होता है वो आपको एज ए मैच्योरिटी बेनिफिट दे दिया जाता है। इसी के साथ लाइफ कवर भी रहता है। किस तरीके से आगे समझेंगे, अभी आप वीडियो को फुल स्क्रीन पे कर लीजिए, जिससे कि आप जान सकें कि प्लान लेने की कम से कम आयु रखी है शून्य साल, मतलब कि जीरो ईयर, और अधिकतम साठ साल। अगर आप माइनर के लिए प्लान लेंगे तो जो मैच्योरिटी बेनिफिट है या जो पार्शियल विड्रॉल का अमाउंट है वो उनके 18 साल की आयु पे ही आपको मिल सकता है। इतना आपको पॉलिसी टर्म चुनना होगा। प्लान में आप 75 साल की आयु तक अधिकतम अंडर द कवर रह सकते हैं, क्योंकि मैक्सिमम मैच्योरिटी एज का लिमिट 75 साल है। पॉलिसी टर्म आपको चार ऑप्शन मिलते हैं, पांच साल भी ले सकते हैं, दस साल भी, पंद्रह साल भी और बीस साल का भी। बात आती है प्रीमियम पेमेंट टर्म की, तो पांच साल के पॉलिसी टर्म के साथ में पांच साल का ही प्रीमियम पेमेंट टर्म है। दस साल के पॉलिसी टर्म के साथ में आपको पांच साल, सात साल, दस साल तीन ऑप्शन मिलते हैं। पंद्रह साल के पॉलिसी टर्म के साथ में पांच साल, सात साल, दस साल और पंद्रह साल का प्रीमियम पेमेंट टर्म, और बीस साल के पॉलिसी टर्म के साथ में पांच साल, सात साल, दस साल, पंद्रह साल और बीस साल का प्रीमियम पेमेंट टर्म। सालाना प्रीमियम पे करेंगे छत्तीस हजार रुपए, छमाही अट्ठारह हजार रुपए, तिमाही नौ हजार रुपए और मासिक तीन हजार रुपए कम से कम। टॉप अप प्रीमियम का मिनिमम लिमिट है पांच हजार रुपए का। अगर आप क्वार्टरली या मंथली प्रीमियम पे करेंगे तो ये ऑटो डेबिट मोड पे ही आपको मिलता है, क्योंकि आपके बैंक अकाउंट से ऑटो ऑटो डेबिट ही होता है। मिनिमम सम अश्योर्ड का लिमिट है आपके सालाना प्रीमियम का सात गुना, राइट। अब हम जानेंगे Bajaj Allianz life के goal assure 2 plan के बेनिफिट्स के बारे में। तो सबसे पहला जो बेनिफिट हमें नजर आता है इस प्लान में वो है फंड बूस्टर का। वीडियो को फुल स्क्रीन पे करेंगे तो आपको पता चलेगा कि जो फंड बूस्टर है वो आपको मैच्योरिटी पे मिलता है। जो आप प्रीमियम पे करते हैं लगातार, उसके अनुसार जो फंड वैल्यू होता है उसमें वो ऐड किया जाता है। क्या फंड बूस्टर को ऐड किया जाता है फंड वैल्यू में। कितना होता है फंड बूस्टर? आपके सालाना प्रीमियम का एक निश्चित प्रतिशत होता है। अगर पांच साल का पॉलिसी टर्म आप लेते हैं तो फंड बूस्टर बेनिफिट नहीं मिलता है। अगर आप दस साल का पॉलिसी टर्म लेते हैं तो आपके सालाना प्रीमियम का 20% आपको फंड बूस्टर मिल जाता है मैच्योरिटी पे, ठीक है। जब हम यहाँ पे सालाना प्रीमियम कह रहे हैं तो वो बेस प्रीमियम की हम बात कर रहे हैं। अगर आप 15 साल का पॉलिसी टर्म लेंगे तो आपके सालाना प्रीमियम का 40% मैच्योरिटी पे आपको फंड बूस्टर बेनिफिट मिल जाएगा आपके फंड वैल्यू में ऐड होके। अगर 20 साल का पॉलिसी टर्म लेंगे तो जो आप सालाना बेस प्रीमियम पे कर रहे हैं उसका 60% आपको फंड बूस्टर बेनिफिट मिल जाएगा, जो कि आपके फंड वैल्यू में ऐड होकर के मैच्योरिटी पे मिलता है, ठीक है। अगर आप टॉप अप प्रीमियम पे कर रहे हैं तो उस पर आपको फंड बूस्टर का बेनिफिट नहीं मिलता है। पॉलिसी को आप सरेंडर कर रहे हैं या पेड अप करते हैं या डिसकंटिन्यू कर रहे हैं तो भी आपको फंड बूस्टर बेनिफिट नहीं मिलता है, ठीक है। तो समझ में आता है यहाँ पे लगातार अगर पॉलिसी को इन्फोर्स रखेंगे तो ही हमें मिलता है। नेक्स्ट बेनिफिट है लॉयल्टी एडिशन का, राइट। अब ये जो लॉयल्टी एडिशन है यहाँ पे लिखा हुआ है कि annualised premium from the sixth year onwards. अब सिक्स्थ ईयर ऑनवर्ड लिखा है, यानी कि पॉलिसी के छठे साल से हमें ये मिलना चालू होगा, हम ऐसा यहाँ पे समझ सकते हैं। कितना मिलेगा? अगर 10 साल का पॉलिसी टर्म है तो सालाना बेस प्रीमियम का शून्य दशमलव पांच शून्य प्रतिशत आपको लॉयल्टी एडिशन मिलता रहेगा through out the policy term छठे साल से। 15 साल का पॉलिसी टर्म लेंगे तो आपके सालाना बेस प्रीमियम का 1% आपको मिलता रहेगा पॉलिसी के छठे साल के बाद से। अगर 20 साल का आपने लिया है पॉलिसी टर्म तो आपके सालाना बेस प्रीमियम का 1.5% आपको लॉयल्टी एडिशन मिलता रहेगा पॉलिसी के छठे साल के बाद से। लेकिन लॉयल्टी एडिशन कम मिलता है जब आपका सालाना प्रीमियम 5 लाख रुपए का हो या उससे ज्यादा हो। लॉयल्टी एडिशन आपको टॉप अप प्रीमियम पे नहीं मिलता है, पॉलिसी को सरेंडर करेंगे तो भी नहीं मिलेगा, पॉलिसी डिसकंटिन्यू कर देंगे तो भी नहीं मिलता है, ठीक है जी। इस प्लान में आपको रिटर्न ऑफ मोर्टेलिटी चार्ज मिल जाते हैं at the end of policy term, जिसे हम कहते हैं मैच्योरिटी। जो भी मोर्टेलिटी चार्ज होगा आपको वापस मिल जाएगा। अगर आपके पास ऑलरेडी Bajaj Allianz life का कोई इंश्योरेंस प्रोडक्ट है, life insurance या ULIP plan आपके पास या आपके किसी फैमिली मेंबर के पास, तो आपको फैमिली बेनिफिट के नाम से यहाँ पे कुछ बेनिफिट देखने के लिए मिल जाता है। और ये बेनिफिट आपको मैच्योरिटी पे मिलता है, जो कि आपके प्रीमियम का जो फंड वैल्यू होता है उसका मैच्योरिटी, मैच्योरिटी से जस्ट पहले के जो 3 इयर्स होंगे, जो एवरेज फंड वैल्यू रहेगा उसका 1% मिलेगा। 5 साल का अगर आपका पॉलिसी टर्म है तो शून्य दशमलव दो पांच प्रतिशत मिल जाएगा फंड वैल्यू का। अगर 10 साल या 15 साल का पॉलिसी टर्म लिया है तो मैच्योरिटी से पहले के जो 3 साल होंगे उसमें जो रेगुलर प्रीमियम का फंड वैल्यू होगा उसका शून्य दशमलव पांच प्रतिशत मिलेगा, ठीक है, फैमिली बेनिफिट। 20 साल का पॉलिसी टर्म लेंगे तो एवरेज लास्ट ईयर्स का जो पॉलिसी का जो फंड वैल्यू होगा आपके प्रीमियम के अनुसार, फंड की परफॉर्मेंस के अनुसार, उसका 1% मिल जाएगा फैमिली बेनिफिट। प्लान में जो डेथ बेनिफिट है वो कहता है कि आपका जो सम अश्योर्ड आप लेते हैं उसका कंपैरिजन करते हैं आप फंड वैल्यू के साथ में, फिर उसका कंपैरिजन करते हैं आप टोटल पेड प्रीमियम का 105% निकाल करके। जब हम बात करते हैं टोटल पेड प्रीमियम तो वो बेस प्रीमियम की बात हो रही है। तीनों में से जो भी ज्यादा होता है उसमें से हम पार्शियल विड्रॉल को घटा देते हैं। अगर बीमा धारक ने करंट ईयर में यानी कि पिछले 2 साल में अगर पार्शियल विड्रॉल किया है अपनी मृत्यु से पहले तो ठीक है जी।
आपको पता ही है कि ULIP plan में मेच्योरिटी पे आपको फंड वैल्यू मिलता है, जितने भी नंबर ऑफ यूनिट्स आपकी होती है उसकी जो एनएवी रहती है उसके हिसाब से जो फंड वैल्यू होती है मेच्योरिटी के टाइम पे वो। बात आती है पार्शियल विड्रॉल की, तो माइनर के लिए प्लान लेंगे तो 18 साल के वो होंगे तभी पार्शियल विड्रॉल मिलेगा। आप अपने लिए लेंगे तो कम से कम 5 साल आपको रुकना होगा कि 5 साल का लॉकिंग पीरियड है। मिनिमम पार्शियल विड्रॉल का लिमिट पांच हजार रुपए का है, मैक्सिमम पार्शियल विड्रॉल का लिमिट है टोटल पेड प्रीमियम का 10%, राइट, जब आप एक बार अगर रिक्वेस्ट करते हो उस टाइम पे। अगर आपका फंड वैल्यू आपके सालाना प्रीमियम का 4 गुना से कम है तो ऐसे में आप पार्शियल विड्रॉल नहीं कर पाएंगे, ठीक है जी। नेक्स्ट कंडीशन इसमें यह है कि 2 पार्शियल विड्रॉल लिमिट है एक साल के अंदर, मतलब एक पॉलिसी ईयर में आप 2 बार से ज्यादा पार्शियल विड्रॉल नहीं कर पाएंगे। और पूरे पॉलिसी टर्म के दौरान जो मैक्सिमम पार्शियल विड्रॉल है वो आपके टोटल पेड प्रीमियम का 50% से ज्यादा नहीं होना चाहिए। और जब भी आप पार्शियल विड्रॉल करेंगे तो उसमें कम से कम 3 महीने का डिफरेंस होना चाहिए, यानी कि गैप होना चाहिए 2 पार्शियल विड्रॉल के बीच में, ठीक है। अगर पॉलिसी फोर्स क्लोजर कर दी गई है तो भी पार्शियल विड्रॉल नहीं होगा। अब फोर्स क्लोजर क्या होता है? जब आपका फंड वैल्यू जो आप प्रीमियम पे कर रहे हैं कंपनी को सालाना, उससे कम रह जाए 3 पॉलिसी ईयर में लगातार, तो फिर पॉलिसी को कंपनी बंद कर देगी और आपको इंटीमेशन दे देगी, यानी कि इन्फॉर्म कर देगी। अब हम बात करेंगे पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी ऑप्शन की। तो पहला है इन्वेस्टर सिलेक्टेबल पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी। यहाँ पे फंड ऑप्शन आप खुद चुनते हैं और आप ही सारी चीजें यहाँ पे हैंडल करते हैं, जैसा कि नाम भी है इन्वेस्टर सिलेक्टेबल पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी। तो पहला जो फंड ऑप्शन आपको मिल रहा है यहाँ वो है इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड। ये वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का फंड है, क्योंकि यहाँ पे जो असेट्स एलोकेशन है वो 60% तो कम से कम होगा ही इक्विटी में। शून्य से लेके 40% तक का जो विंडो रखा गया वो बैंक डिपॉजिट के अंदर किया जाएगा। कंपनी के जो फंड मैनेजर होते हैं वो इस चीज को देखते हैं, आप बस फंड चुनते हैं और प्रीमियम पे करते हैं। बाकी money market instrument, cash and mutual fund में शून्य से लेके 40% तक का विंडो रखा गया है। सेकंड ऑप्शन है accelerator mid cap fund second, ये भी वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का फंड है। यहाँ पे भी इक्विटी में कम से कम 60% तो आपका प्रीमियम का, जो प्रीमियम को हम यहाँ पे एसेट्स भी कहेंगे, जो एसेट्स एलोकेशन है कम से कम 60% तो जाएगा इक्विटी में, और उसमें से जो 50% होगा वो मिड कैप स्टॉक्स में जाएगा। और मिड कैप स्मॉल कैप के ऊपर ऑलरेडी आपको SIP and mutual fund playlist में वीडियो मिल जाएगी। Bank deposit, money market instrument and cash and mutual funds के लिए जो विंडो रखी गई है एसेट्स एलोकेशन का वो शून्य से लेके 40% तक का रखा गया है। नेक्स्ट जो हमें यहाँ पे फंड का ऑप्शन मिलता है वो है pure stock fund number third, right. ये भी वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का है। यहाँ पे भी इक्विटी का 60% में जाएगा, यानी कि जो असेट्स एलोकेशन होगा, यानी कि जो आपका प्रीमियम होगा ओवरऑल, वो कम से कम 60% तो इक्विटी में रहेगा ही। बाकी bank deposit, money market instrument, cash and mutual funds में दोनों ही केसेस में यहाँ पे शून्य से लेकर चालीस प्रतिशत तक का विंडो यहाँ पे रखा गया है, ठीक है। मान लो साठ प्रतिशत आपने इक्विटी में लगा दिया, बीस प्रतिशत बैंक डिपॉजिट में और बीस प्रतिशत आपने मनी मार्केट या कैश इंस्ट्रूमेंट या mutual fund में लगा दिया। नंबर फोर्थ जो फंड ऑप्शन है वो है प्योर स्टॉक फंड सेकंड। ये भी वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का फंड है। यहाँ पे देखने वाली बात यह है कि जो असेट्स एलोकेशन होगा वो पचहत्तर प्रतिशत तक का इक्विटी में जाएगा, इससे कम नहीं होगा। बाकी money market instrument, cash, fixed deposit and mutual fund के लिए जो विंडो रखा गया है वो शून्य से लेके पच्चीस प्रतिशत तक का रखा गया है, ठीक है जी, ये चीज क्लियर हो गई। नंबर फिफ्थ जो फंड ऑप्शन है वो है असेट्स एलोकेशन फंड सेकंड। अब ये जो असेट्स एलोकेशन फंड सेकंड है इसका जो प्रोफाइल हम देखते हैं ये भी हाई रिस्क कैटेगरी का है और जो असेट्स एलोकेशन हम यहाँ पे देख रहे हैं इक्विटी में कम से कम चालीस प्रतिशत, अधिकतम नब्बे प्रतिशत तक जाएगा। डेप्ट, bank deposit and fixed income securities में शून्य से लेके साठ प्रतिशत तक का विंडो रखा गया है। मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में शून्य से लेके पचास प्रतिशत तक का विंडो रखा गया है। तो यानी कि आप अपने हिसाब से यहाँ पे अपना प्रीमियम एलोकेट यहाँ पे कर पाएंगे, जो भी ऑप्शंस आपको ठीक लगते हैं। और कैसे आप इन फंड के बारे में जानेंगे वो भी मैं आपको बता दूंगा, वीडियो बस आप धैर्यपूर्वक अंत तक देखिएगा। अब जो नेक्स्ट फंड का ऑप्शन है वो है ब्लू चिप इक्विटी फंड। अब ये जो ब्लू चिप इक्विटी फंड है ये भी हाई रिस्क कैटेगरी का फंड है, क्योंकि इक्विटी में जो इन्वेस्टमेंट होगा वो कम से कम साठ प्रतिशत तो रहेगा ही आपके प्रीमियम का, राइट। बैंक डिपॉजिट और जो money market instrument, cash and mutual funds के लिए जो विंडो रखी गई है अगेन शून्य से लेके चालीस प्रतिशत तक का विंडो हमें देखने के लिए मिलता है। और देखिए जब आप ULIP plan लेते हैं तो थोड़ा सोच समझ के लेना चाहिए, ये चीज मैं आपको जरूर कहूंगा, राइट। नेक्स्ट फंड का ऑप्शन है यहाँ पे बॉन्ड फंड। अब बॉन्ड फंड है, नाम से आपको पता लग रहा है कि मॉडरेट रिस्क रहता है इसके अंदर। क्यों रहता है? क्योंकि यहाँ पे डेप्ट एंड डेप्ट से रिलेटेड जो सिक्योरिटीज होती हैं, इंक्लूडिंग आपका जो फिक्स्ड डिपॉजिट है, वहां पे जो विंडो रहता है इन्वेस्टमेंट का, आपके एसेट्स एलोकेशन का, वो चालीस प्रतिशत से लेकर के शत प्रतिशत तक रहता है। यानी कि पूरा पैसा आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हैं या फिर आप रेशो डिफाइन कर सकते हैं in combination of money market instrument, cash, mutual fund में, क्योंकि money market instrument, cash, mutual fund के लिए शून्य से लेकर साठ प्रतिशत तक का विंडो रखा गया है। इक्विटी में इन्वेस्ट नहीं होता है बॉन्ड फंड में। फिर आता है आपका लिक्विड फंड। लिक्विड फंड के बारे में आप लोग जानते हैं क्योंकि आपने वीडियो ऑलरेडी देखी है चैनल पे इससे संबंधित। ये बहुत ही लो रिस्क कैटेगरी का होता है। यहाँ पे bank deposit and money market instrument में ही इन्वेस्ट होता है, जो कि हंड्रेड परसेंट जाता है, यानी कि इक्विटी किसी भी तरीके से डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इन्वॉल्व नहीं होती है। फिर नेक्स्ट फंड का जो ऑप्शन है हमारा वो है फ्लेक्सी कैप फंड। अब ये जो फ्लेक्सी कैप फंड है ये वेरी हाई रिस्क कैटेगरी के अंदर आ जाता है, क्योंकि यहाँ पे इक्विटी एंड इक्विटी से रिलेटेड जो इंस्ट्रूमेंट है, जो असेट्स एलोकेशन है वो पैंसठ प्रतिशत से लेकर शत प्रतिशत तक है। बाकी cash, bank deposit, liquid mutual funds and money market instrument में शून्य से लेकर पैंतीस प्रतिशत तक का विंडो रहता है। नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपका सस्टेनेबल इक्विटी फंड। ये भी वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का है, क्योंकि फ्लेक्सी कैप फंड की तरह ही सेम प्रपोजिशन यहाँ पे रखा गया है। इक्विटी एंड इक्विटी से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट के लिए पैंसठ से हंड्रेड परसेंट, Cash, bank deposit, liquid mutual fund, money market instrument के लिए शून्य से लेके पैंतीस प्रतिशत। स्मॉल कैप फंड के बारे में आप सब लोग जानते ही होंगे क्योंकि ये काफी लंबे समय तक ट्रेंड में रहे हैं, लेकिन अभी थोड़ा सोच के इसमें लोग इन्वेस्ट कर रहे हैं। ये वेरी हाई रिस्क कैटेगरी के होते हैं, आप जानते हैं, क्योंकि इक्विटी में कम से कम पैंसठ से लेके सौ प्रतिशत तक पूरा अमाउंट जा सकता है। अगर आप चाहें तो बाद आइदर आप इसको बैलेंस कर सकते हैं bank deposit, money market instrument and mutual fund के साथ, जहां पे शून्य से लेके पैंतीस प्रतिशत तक का विंडो है। नेक्स्ट फंड ऑप्शन आता है आपका डायनेमिक असेट्स एलोकेशन फंड, जो कि हाई रिस्क कैटेगरी का होता है, क्योंकि इक्विटी एंड इक्विटी से रिलेटेड जो इंस्ट्रूमेंट ऑप्शन है उसमें दस प्रतिशत तक कम से कम आप कर सकते हैं इन्वेस्ट। मैक्सिमम अपना असेट्स एलोकेशन कर पाएंगे नब्बे प्रतिशत। असेट्स का मतलब है टोटल प्रीमियम जो आप पे कर रहे हैं। डेप्ट एंड डेप्ट से रिलेटेड जो इंस्ट्रूमेंट है उनमें दस से लेके नब्बे प्रतिशत तक का ऑप्शन है। मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में शून्य से लेके अस्सी प्रतिशत तक का लिमिट है। तो जैसा नाम है डायनेमिक, वैसे ही ऑप्शंस आपको दिए जा रहे हैं, अपनी इच्छा अनुसार मैनेज कर पाएंगे। फिर आपका individual short term fund moderate risk category का, क्योंकि इक्विटी यहाँ पे इन्वॉल्व नहीं है। डेप्ट एंड डेप्ट से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट चालीस से लेके सौ प्रतिशत, बाकी मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट के लिए शून्य से लेके साठ प्रतिशत तक का यहाँ पे रेशियो रखा गया है। राइट, अगर आप इक्विटी में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हो तो ये ऑप्शंस आप देख भी सकते हो। नेक्स्ट फंड ऑप्शन है यहाँ पे मिड कैप इंडेक्स फंड। इसके ऊपर ऑलरेडी वीडियो अवेलेबल है, हाल ही में इसकी इंफॉर्मेशन आपके साथ शेयर की थी। नया फंड ऑप्शन है, वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का है। एनएवी अभी इसका शायद दस ग्यारह बारह रुपए के आसपास होगा। अगर आपने वीडियो देखी तो आप जानते हैं। इक्विटी एंड इक्विटी से रिलेटेड इंस्ट्रूमेंट में पैंसठ से लेकर सौ प्रतिशत, cash, bank deposit, liquid mutual fund and money market instrument में शून्य से लेकर पैंतीस प्रतिशत। फिर आपका डेप्ट प्लस फंड जो कि मॉडरेट रिस्क कैटेगरी का है, लेकिन इसमें आपको इक्विटी का एक्सपोजर बिल्कुल नहीं मिलेगा, क्योंकि डेप्ट इंस्ट्रूमेंट में नॉट लेस देन एट्टी परसेंटेज, यानी कि डेप्ट इंस्ट्रूमेंट में कम से कम अस्सी प्रतिशत आपका असेट एलोकेशन हो जाएगा, आप जो प्रीमियम पे करेंगे उसका। और मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट के लिए बीस प्रतिशत का मैक्सिमम लिमिट रखा गया है यहाँ पे। ओके जी, अब सेकंड जो पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी है वो है wheel of life portfolio strategy. Video को फुल स्क्रीन पे कर लीजिए तो आपको साफ नजर आएगा कि प्रपोजिशन हमें यहाँ पे बताया गया कि थ्री फंड में किस तरीके से रहेगा, और राइट हैंड साइड में हमें दिखता है बॉन्ड फंड भी और लिक्विड फंड का भी कॉम्बिनेशन, ठीक है, कि कैसे हमारे गेन को समय के साथ सिक्योर किया जाएगा। ईयर्स टू मैच्योरिटी यहाँ पे लिखा गया है, यानी कि मैच्योरिटी आने में कितना समय बाकी है। जैसे कि मान लो आपने पॉलिसी टर्म बीस साल या उससे ज्यादा लिया, तो ऐसे में शुरुआत में आपका जो प्रीमियम होगा उसका जो बीस प्रतिशत असेट्स एलोकेशन होगा वो ब्लू चिप इक्विटी फंड में जाएगा, पचास प्रतिशत इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड में और तीस प्रतिशत accelerator mid cap fund second के अंदर। उसके बाद जैसे ही उन्नीसवां साल जाएगा, मतलब पहले साल में जैसे बीस साल का पॉलिसी टर्म है तो इस तरीके का प्रपोजिशन रहेगा, बॉन्ड और लिक्विड फंड में शून्य रहेगा। फिर जब उन्नीसवां साल कंप्लीट होगा, उन्नीसवें साल से मेरा ये मतलब है कि मैच्योरिटी आने में जब उन्नीस साल बचेंगे, यानी कि पॉलिसी का दूसरा ईयर, ठीक है, लगेगा तब, ठीक तीस प्रतिशत जाएगा ब्लू चिप इक्विटी फंड में, पचास प्रतिशत जाएगा इक्विटी ग्रोथ फंड में, इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड में, ठीक है, बीस प्रतिशत जाएगा accelerated mid cap fund second में।
बॉन्ड और लिक्विड में जीरो जीरो ही रहेगा। फिर अगले चार साल तक यही रेशो यहाँ पे फॉलो किया जाएगा under the wheel of life portfolio strategy. फिर जैसे ही मेच्योरिटी आने में पंद्रह साल बचे होंगे उस समय में फिर रेशो चेंज हो जाएगा। चालीस प्रतिशत ब्लू चिप इक्विटी फंड, चालीस प्रतिशत equity growth fund second, पंद्रह प्रतिशत accelerated mid cap fund second and पांच प्रतिशत जो होगा वो बॉन्ड फंड में एलोकेट किया जाएगा। एसेट्स एलोकेशन जो आप प्रीमियम पे करेंगे उससे जो भी यूनिट होंगी उनको रिलोकेट यहाँ पे किया जाएगा। तो हमें यहाँ पे एक चीज क्लियर हो गई, जैसे जैसे हमारी एज बढ़ रही है वैसे वैसे हमारा जो रेशो है वो मैनेज किया जा रहा है। Blue chip equity fund, equity growth fund second and accelerator mid cap fund second में घटता जा रहा है। अब जो accelerator mid cap second fund में जो रेशो घट रहा है वो बॉन्ड फंड में इंक्रीज हो रहा है, जो कि जब मेच्योरिटी आने में तेरह साल रह गए तो वो पंद्रह प्रतिशत बॉन्ड फंड में हो गया। ऐसे ही जब मेच्योरिटी आने में दस साल बचते हैं तो हम देखते हैं कि चालीस प्रतिशत का जो प्रपोजिशन होगा वो ब्लू चिप इक्विटी फंड में रखा जाएगा, तीस प्रतिशत इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड में, accelerator mid cap fund second में हो जाएगा शून्य, और जो तीस प्रतिशत होगा उसको बॉन्ड फंड में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। ठीक है, तो यानी कि हम यहाँ से ये समझ रहे हैं कि समय के अनुसार जैसे जैसे प्रॉफिट जो है मैनेज करने के लिए, यानी कि गेन जैसे हमारा होता जा रहा है समय के साथ साथ, उसको बॉन्ड फंड में ट्रांसफर किया जा रहा है एक्सेलरेटर मिड कैप फंड को नलिफाई करके। फिर जैसे ही मैच्योरिटी आने में आखिरी के जो पांच साल बचते हैं उसमें हम देखते हैं कि ब्लू चिप इक्विटी फंड में चालीस प्रतिशत रहता है और equity growth fund second and accelerator mid cap fund second में शून्य प्रतिशत हो जाता है, क्योंकि ऐसे में बॉन्ड फंड में पचपन प्रतिशत हो जाएगा हमारे एसेट्स एलोकेशन और पांच प्रतिशत लिक्विड फंड में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। फिर जब मैच्योरिटी आने में तीन साल बचेंगे तो ब्लू चिप इक्विटी फंड में भी रेशो घटा दिया जाएगा, घटकर हो जाएगा केवल बीस प्रतिशत टोटल असेट्स एलोकेशन का। टोटल जो हमारा जो वैल्यू होगा ना, यूनिट जो होगी उसको मैं यहाँ पे असेट्स कह रहा हूँ, जो हम प्रीमियम पे करते रहेंगे उसके अनुसार जो टोटल वैल्यू बनेगा उसका बीस प्रतिशत रह जाएगा, बाकी जो पैंसठ प्रतिशत होगा वो बॉन्ड फंड में ट्रांसफर किया जाएगा और पंद्रह प्रतिशत लिक्विड फंड में। क्यों किया जा रहा है ऐसे? क्योंकि मैच्योरिटी आने पे हमारा जो गेन है वो सिक्योर रखा जा सके और हमें दिया जा सके, मार्केट अगर क्रैश हो जाए तो हमें ज्यादा लॉस ना हो, उसको मैनेज करने के लिए किया जा रहा है। और जैसे ही मैच्योरिटी आने का एक साल बचेगा, मतलब जो लास्ट ईयर चल रहा होगा, उसमें सिर्फ और सिर्फ बॉन्ड फंड और लिक्विड फंड में ही सारी जो यूनिट्स होंगी, जो वैल्यूज होंगी, वहीं पे ही ट्रांसफर कर दी जाएंगे, जिससे कि जो भी गेन हुआ है वो महफूज रहे, क्योंकि लो रिस्क होता है बॉन्ड और लिक्विड फंड में, इस वजह से। ठीक है जी। अब नेक्स्ट जो पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी है वो है ट्रिगर्ड बेस्ड पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी। अब ये जो ट्रिगर्ड बेस्ड पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी है, हमें इसके नाम से ही पता लग रहा है, जैसे ही प्रॉफिट ट्रिगर्ड होगा तब ये काम करता है, और जब आप प्लान लेंगे उस समय ही आप इस ऑप्शन को ले पाएंगे, उसके बाद नहीं। ट्रिगर्ड बेस्ड पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी में equity growth fund second and bond fund का आपको कॉम्बिनेशन देखने के लिए मिलता है, और जो रेशो रखा जाता है पचहत्तर प्रतिशत इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड में और पच्चीस प्रतिशत जो होगा वो बॉन्ड फंड में रखा जाएगा, और यही ratio throughout the policy term balance किया जाएगा, यानी कि जैसे ही प्रॉफिट ट्रिगर होगा उसको रीबैलेंस किया जाएगा। ठीक है, जो कि प्री डिफाइंड इवेंट यहाँ पे इन्होंने रखा, जो कि पंद्रह प्रतिशत अपवर्ड मूवमेंट यहाँ पे हमें बताया जा रहा है। जैसे कि इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड में पंद्रह प्रतिशत का हमें ग्रोथ देखने के लिए मिला जो भी हमने इन्वेस्ट किया बॉन्ड फंड अमाउंट में उस पे। जैसे कि आप अब देख सकते हैं लिखा हुआ भी है, on the occurrence of the triggered event any value of unit in equity growth fund second which is excess of three times of the value of unit in bond fund. यानी कि जो वैल्यू हमने बॉन्ड फंड में इन्वेस्ट की है, या और भी सिंपल तरीके से समझें, पिछहत्तर प्रतिशत का ratio equity growth fund second में यहाँ पे मेंशन किया गया, पच्चीस प्रतिशत बॉन्ड फंड में। अब जो बॉन्ड फंड का जो यूनिट है वो पच्चीस प्रतिशत ही रह रहा है, राइट है, टोटल एसेट एलोकेशन का। इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड में है पिछहत्तर प्रतिशत। तो इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड में जब भी पंद्रह प्रतिशत का हमें यहाँ पे रेशो दिखाई देगा, अपवर्ड मूवमेंट दिखाई देगा, उसको लिक्विड फंड में ट्रांसफर कर दिया जाएगा, जिससे कि पिछहत्तर प्रतिशत इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड में और पच्चीस प्रतिशत हमारा बॉन्ड फंड में मैनेज किया जा सके। ठीक है जी, अब ये थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है, इसके लिए आपको एजेंट की हेल्प लगेगी ही, वीडियो में इतना ही समझाया जा सकता है इसके बारे में। लास्ट ऑप्शन है ऑटो ट्रांसफर पोर्टफोलियो स्ट्रेटेजी। आप यहाँ पे बॉन्ड फंड या लिक्विड फंड में से कोई एक फंड ऑप्शन चुनते हैं, उसमें आपका प्रीमियम जाता है। फिर आप एक इक्विटी बेस्ड फंड चुनते हैं, फिर बॉन्ड फंड या लिक्विड फंड में से जो भी ऑप्शन आप चुनेंगे उसको मंथली बेसिस में इक्विटी फंड में ट्रांसफर किया जाएगा, अपने आप होगा, आपको कुछ नहीं करना है, जैसा कि स्ट्रेटेजी का नाम भी है। ग्रेस पीरियड की बात करें, पंद्रह दिन का ग्रेस पीरियड है मंथली मोड ऑफ प्रीमियम के साथ, बाकी अदर मोड ऑफ प्रीमियम के साथ में तीस दिन का ग्रेस पीरियड मिलता है। अब हम बात करते हैं Bajaj Allianz life goal assure plan two के चार्जेस के बारे में। तो equity growth fund second, accelerator mid cap fund second, pure stock fund. आप जानते हैं कि ये फंड जो है वेरी हाई रिस्क कैटेगरी के हैं, इसी के साथ में फ्लेक्सी कैप फंड भी, सस्टेनेबल इक्विटी फंड भी और small cap फंड भी, और इसके साथ में जो डायनेमिक असेट्स एलोकेशन फंड है यह भी, और मिड कैप इंडेक्स फंड भी, ये भी वेरी हाई रिस्क कैटेगरी का है। इन सभी फंड पे जो फंड मैनेजमेंट चार्ज लगेगा हर साल वो आपके फंड वैल्यू का एक दशमलव तीन पांच प्रतिशत लगता है। बात आती है प्योर स्टॉक फंड सेकंड की, इस पे जो आपको चार्ज लगेगा फंड मैनेजमेंट वो आपके फंड वैल्यू का एक दशमलव तीन शून्य प्रतिशत लगेगा सालाना। लिक्विड फंड और बॉन्ड फंड में आपके इन्वेस्टमेंट में कम रिस्क होगा, तो जो फंड मैनेजमेंट चार्ज होगा वो शून्य दशमलव नौ पांच प्रतिशत होगा। इसी के साथ में इंडिविजुअल शॉर्ट टर्म डेप्ट फंड में भी शून्य दशमलव नौ पांच प्रतिशत ही सालाना फंड मैनेजमेंट चार्ज लगेगा। डेप्ट प्लस फंड में शून्य दशमलव सात शून्य प्रतिशत आपके फंड वैल्यू का हर साल फंड मैनेजमेंट चार्ज लगेगा। Assets allocation, assets allocation fund second, blue chip equity fund second, इन दोनों में जो सालाना चार्ज लगेगा फंड मैनेजमेंट वो आपके फंड वैल्यू का एक दशमलव दो पांच प्रतिशत लगेगा। डिसकंटिन्यू लाइफ पॉलिसी फंड, इस पे जो चार्ज है वो शून्य दशमलव पांच शून्य प्रतिशत है सालाना। यही वो फंड ऑप्शन है जब आप पॉलिसी में प्रीमियम पे करना बंद करते हैं, आपके सारे यूनिट इसी फंड में ट्रांसफर कर दी जाती हैं। इस प्लान में अच्छी बात यह है कि प्रीमियम एलोकेशन चार्ज नहीं लग रहा है, जो कि हैवी अमाउंट पे जाता है। वैसे अगर आप पॉलिसी को डिसकंटिन्यू करते हैं तो एक हजार रुपए से लेके चार हजार रुपए तक का मैक्सिमम चार्ज लग सकता है। अगर पांचवें साल पे पॉलिसी को डिसकंटिन्यू करेंगे तो पॉलिसी डिसकंटिन्यू चार्ज नहीं लगता है। ठीक है, मोर्टेलिटी चार्ज लगता ही है आपकी आयु और पॉलिसी टर्म के अनुसार, ये आप जानते हैं। प्लान में जो पॉलिसी एडमिनिस्ट्रेशन चार्ज है सालाना चार सौ रुपए का है, लेकिन मैक्सिमम जो लिमिट रखी गई है इसकी वो पाँच सौ रुपए पर मंथ है, इससे ज्यादा कभी नहीं होगा, ऐसा पॉलिसी ब्रोशर में कहा गया है। यानी कि पॉसिबिलिटी है कि आगे चल के इतना हो सके। इसी के साथ में जो मिसलिनियस ट्रांजेक्शन चार्ज है वो सौ रुपए का लग सकता है पर एक ट्रांजेक्शन पे। अब पॉलिसी डिसकंटिन्यू फंड को हम समझ लें, क्योंकि यही वो फंड है जब आप डिसकंटिन्यू करेंगे पॉलिसी को तो इसी में सारी यूनिट जाएंगी। यहाँ पे जो मनी मार्केट इंस्ट्रूमेंट में उसमें शून्य से लेकर चालीस प्रतिशत तक जो भी आपकी यूनिट्स होंगी उनका एलोकेशन किया जा सकता है। रेस्ट गवर्नमेंट सिक्योरिटीज में किया जाएगा साठ प्रतिशत से लेकर शत प्रतिशत तक। कौन करेगा? क्योंकि आप पॉलिसी को जब डिसकंटिन्यू कर देंगे तो जो कंपनी के फंड मैनेजर होंगे वही ये करेंगे, जिसपे आपको गारंटेड जो रेट ऑफ रिटर्न है वो चार प्रतिशत तक का मिल सकता है सालाना कंपाउंड। ठीक है, अब गारंटेड क्यों कहा है? क्योंकि इस पे इतना मिलता आया है, इस वजह से कह दिया है। अब पॉलिसी ब्रोशर में हमें एक एग्जाम्पल देखने के लिए मिलता है। श्रीमान आलोक हैं, पैंतीस साल की आयु है, Bajaj Allianz life का गोल अश्योर सेकंड प्लान उन्होंने लिया, सालाना पचास हजार रुपए का वो प्रीमियम पे कर रहे हैं और दस साल का ले रहे हैं प्रीमियम पेमेंट टर्म, तो सालाना प्रीमियम का दस गुना यानी कि पांच लाख रुपए का सम अश्योर्ड उन्होंने यहाँ पे लिया। पॉलिसी टर्म लिया उन्होंने पंद्रह साल का, तो हम जानते हैं कि सालाना पचास हजार रुपए के दर से दस साल में वो पांच लाख रुपए का ही प्रीमियम पे कर लेंगे। तो कंपनी यहाँ पे बताती है कि अगर रेट ऑफ रिटर्न चार प्रतिशत का रहा तो फंड बूस्टर मिल जाएगा बीस हजार रुपए का, रिटर्न ऑफ मोर्टेलिटी चार्ज मिल जाएंगे दो हजार चार सौ निन्यानवे, टोटल इसको कर दिया गया फंड वैल्यू के साथ, तो छह लाख पचास हजार पांच सौ इक्यासी रुपए का अमाउंट मिल सकता है। अगर आठ प्रतिशत का रेट ऑफ रिटर्न रहा तो फंड बूस्टर बीस हजार रुपए का, रिटर्न ऑफ मोर्टेलिटी चार्ज जो है वो दो हजार एक सौ छियासठ रुपए और मेच्योरिटी पे जो फंड वैल्यू मिल जाएगा टोटल वो नौ लाख सत्तर हजार चार सौ बयालीस रुपए का मिल सकता है। ठीक है, अब क्या मिल सकता है इतना या नहीं उसे समझने के लिए वीडियो को कर लेंगे हम फुल स्क्रीन पे। जैसा कि हमने बताया था कि assets allocation fund second option हमें अवेलेबल है इस प्लान के साथ। यह फंड इकतीस मार्च दो हज़ार चौदह को मार्केट में आया और तब से लेके अब तक दस दशमलव एक एक प्रतिशत की दर से इसने रिटर्न दिया है। इक्विटी ग्रोथ फंड सेकंड भी इस प्लान के साथ अवेलेबल है जो कि 6 जनवरी 2010 को मार्केट में आया, तब से लेके अब तक ओवरऑल तेरह दशमलव तीन आठ प्रतिशत की दर से इसने रिटर्न दिया है। अब जो ऑलरेडी सब्सक्राइबर है उनके पास ये पीडीएफ है क्योंकि वो Telegram चैनल से ले चुके हैं। अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो Telegram चैनल से पीडीएफ जरूर ले लें क्योंकि इसमें आपको सभी फंड ऑप्शन की डिटेल मिल जाएगी रेट ऑफ रिटर्न के साथ। अब देखिए ULIP plan subject to market risk है, प्रॉफिट और लॉस दोनों ही आपके हैं, इसके लिए कोई जिम्मेदार नहीं होगा यहाँ पे। तो अच्छे से प्लान को समझें। मैंने जैसा थंबनेल में लिखा था कि डिटेल, तो सारी डिटेल मैंने यहाँ पे बताई है जितना भी पॉसिबल हो पाया है। सोच समझ के इन्वेस्ट करेंगे तो अपने इन्वेस्टमेंट का बेस्ट रिटर्न आप ले पाएंगे, राइट? क्योंकि प्लानिंग आपके ऊपर ही डिपेंड करती है कि आपके क्या गोल हैं। आपने धैर्यपूर्वक वीडियो अंत तक देखा, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत आभार। एक चीज खुद भी समझे, दूसरों को भी समझाएं कि इंश्योरेंस एक प्रोटेक्शन है, प्रोटेक्शन कभी अधूरी नहीं लेते हैं। बाकी जानकारी क्लियर है तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आप अगली वीडियो किस प्लान से संबंधित चाहते हैं। धन्यवाद, अपना ध्यान रखिएगा आप सभी।